Hello everyone, this is Adrika Bhadauria from Extra Coding YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम रेगुलर एक्सप्रेशंस पढ़ेंगे। सो, यहाँ पे एग्जाम कंट्रोल पैनल स्टार्ट करते हैं। Okay, so guys, if you remember, हमने पिछले वीडियो में एंड और और नॉट ऑपरेटर्स के बारे में पढ़ा था, राइट right? और उससे पहले हमने एक ऑपरेटर पढ़ा था लाइक, Like ऑपरेटर। इसमें हम क्या करते थे, इसमें हम पैटर्न्स बनाते थे यूजिंग परसेंट और अंडरस्कोर, राइट। इन दोनों को यूज़ करके हम पैटर्न्स बनाते थे। इस वीडियो में हम रेगुलर एक्सप्रेशंस पढ़ेंगे, वो भी पैटर्न्स के साथ ही डील करता है। सो, यहाँ पे सबसे पहले तो हम लिख देते हैं यूज़ स्टूडेंट। अब हम यहाँ पे लिखेंगे सेलेक्ट, अपनी टेबल का नाम देंगे और यहाँ पे वेयर क्लॉज यूज़ करेंगे, राइट। सो हम यहाँ पे देंगे वेयर, अब हम अपने कॉलम का नाम देंगे नेम। अब हम यहाँ पे यूज़ करेंगे REGEXP, सो हम यहाँ पे ये यूज़ करेंगे और इसके बाद हम कुछ पैटर्न्स देंगे। सो उससे पहले हम कुछ पैटर्न्स के बारे में पढ़ लेते हैं। यहाँ पे जो ये एक्सपोनेंट का साइन होता है, इसका मतलब होता है beginning of string, right. So guys, यहाँ पे मैंने ये कुछ पैटर्न्स लिखे हैं, तो सबसे पहले मैं आपको ये समझा देती हूँ। तो ये एक्सपोनेंट का साइन का मतलब होता है बिगिनिंग ऑफ स्ट्रिंग, यानी इसके बाद अगर हम कोई भी लेटर दें, यानी डी दें या फिर एच दें, जो भी दें, वो क्या होना चाहिए, वो स्ट्रिंग में सबसे फर्स्ट नंबर पे आना चाहिए, वो स्ट्रिंग का फर्स्ट कैरेक्टर होना चाहिए, तभी हमें वो रो मिलेगी।
अब नेक्स्ट है हमारा end of string dollar sign से इसे हम डिनोट करते हैं। तो इसे हम कैसे यूज़ कर सकते हैं? इसे हम जैसे यूज़ किया ए डॉलर तो इसका मतलब क्या है कि ए जो है वो हमारी स्ट्रिंग का लास्ट कैरेक्टर होना चाहिए, तभी हमें ये स्ट्रिंग पास होगी। इसी तरह आप कोई सा भी कैरेक्टर ले सकते हैं, जैसे आई, एस, जो भी आपको लेना है वो आप ले सकते हैं। तो डॉलर हमारा इस तरीके से वर्क करता है। इसी तरह आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ये स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाए हैं। तो इस स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर हम कुछ भी लिख सकते हैं और उसके अंदर जो भी लेटर्स होंगे वो सारे लेटर्स आ सकते हैं। सो, यहाँ पे जैसे कि मैं लिखती हूँ ए एम एस, तो हमारे पास वो स्ट्रिंग भी आएगी जिसमें ए हो और वो ए कहीं पे भी आ सकता है, फर्स्ट पे, लास्ट पे, बीच में कहीं पे भी आ सकता है। ओके, बस उस स्ट्रिंग में ए एग्जिस्ट करना चाहिए तो वो स्ट्रिंग हमें मिल जाएगी। और ऐसी स्ट्रिंग जहाँ पे एम आता हो, कहीं पे भी आ रहा हो, कोई मैटर नहीं करता, बस अगर एम आ रहा होगा उस स्ट्रिंग में तो वो स्ट्रिंग हमें मिल जाएगी। और इसी तरह अगर किसी भी स्ट्रिंग में एस आ रहा होगा तो वो स्ट्रिंग भी हमें मिल जाएगी। आप इस तरह कितने भी लेटर्स इसमें लिख सकते हैं और जितने भी लेटर्स उसमें लिखेंगे वो सारे लेटर्स अगर आपकी किसी स्ट्रिंग में आ रहे होंगे तो वो स्ट्रिंग आपको मिल जाएगी। I hope this clear. अब हम यहाँ पे देखते हैं, ये हम देख सकते हैं एक्सपोनेंट का साइन यूज किया है जो कि जिसका मतलब होता है बिगनिंग ऑफ स्ट्रिंग। तो यहाँ पे हम इसे कुछ इस तरीके से यूज करेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे ए एम एस। ओके, सो यहाँ पे एक्सपोनेंट का मतलब होता है बिगनिंग ऑफ स्ट्रिंग। और यहाँ पे हमने अभी ब्रैकेट्स के बारे में पढ़ा था कि किस तरह जो भी लेटर उसमें ब्रैकेट में आएगा हमारा रिजेक्स एक्सप्रेशन उस लेटर को हमारी स्ट्रिंग में फाइंड करके देखेगा। अगर वो लेटर स्ट्रिंग में मिलेगा उसे तो वो हमें वो वाली रो पास कर देगा। बट यहाँ पे हमने इन स्क्वायर ब्रैकेट से पहले एक एक्सपोनेंट का साइन लगाया है, तो इसका मतलब है यहाँ पे हमें वो रोज पास होंगी जहाँ पे जो स्ट्रिंग है या तो फिर ए स्ट्रिंग का फर्स्ट कैरेक्टर है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बिगनिंग ऑफ स्ट्रिंग लिखा हुआ है, या फिर एम फर्स्ट लेटर है, या फिर एस फर्स्ट लेटर है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि मतलब कि यहाँ पे कोई सा भी लेटर कहीं पे भी आ जाए, यहाँ पे क्योंकि हमने एक्सपोनेंट का साइन यूज़ कर लिया है, इसका मतलब है कि ये सारे कैरेक्टर फर्स्ट प्लेस पे ही आएंगे, तभी हमें वो स्ट्रिंग मिलेगी। यहाँ पे आप इसे कॉपी करके अगर हम यहाँ पे पेस्ट करें, यहाँ पे आप इसके हटा के आप यहाँ पे डॉलर भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या होगा कि ये जो लेटर्स हैं वो हमारे स्ट्रिंग के एंड में अगर आएंगे, यानी लास्ट कैरेक्टर होंगे अगर हमारी स्ट्रिंग का, तो हमें स्ट्रिंग पास हो जाएगी और वो स्ट्रिंग हमें मिल जाएगी। यहाँ पे मैं एंड कर देती हूँ, ends with any character inside the brackets. So I hope this clear to you. अब हमारा नेक्स्ट आता है, ब्रैकेट्स के अंदर हमने एक रेंज दे रखी है ए टू एफ। आप इसे किसी भी तरीके से दे सकते हैं, जैसे जी टू एल या फिर बी टू जेड, कुछ ऐसे भी देख सकते हैं। तो इसमें क्या करेगा, इसमें ये करेगा कि इस रेंज के अंदर जितने भी लेटर्स आते हैं अगर वो हमारी स्ट्रिंग में हैं तो वो स्ट्रिंग पास हो जाएगी, बट अगर वो जो लेटर्स हैं वो इस रेंज के बाहर आते हैं तो वो हमारी स्ट्रिंग पास नहीं होगी। तो इसमें क्या आता है, A B C D E F. तो ये जितने भी लेटर्स हैं वो अगर हमारी स्ट्रिंग में होंगे तो वो हमें मिल जाएंगे। इसी तरह आप यहाँ पे एक्सपोनेंट और डॉलर के साथ भी काम कर सकते हैं कि अगर वो जो लेटर्स हैं वो हमारी स्ट्रिंग के फर्स्ट कैरेक्टर होंगे तभी हमें वो स्ट्रिंग पास होगी, या फिर अगर वो हमारे स्ट्रिंग के लास्ट कैरेक्टर्स हैं तभी वो हमें स्ट्रिंग पास होगी। तो आप यहाँ पे इसे इस तरीके से भी लिख सकते हैं। अब हमने यहाँ पे यूज़ किया है पाइप, तो इसका मतलब क्या है, matches with any pattern. Pipe और ऑपरेटर की तरह वर्क करता है यहाँ पे। इसका मतलब क्या है, या तो फिर ये वाला या फिर ये वाला या फिर ये वाला पैटर्न मैच हो तभी हमें वो स्ट्रिंग मिलेगी। आप इसी तरह पाइप लगा के और भी वैल्यूज दे सकते हैं, राइट। सो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज दे सकते हैं, पैटर्न्स बना सकते हैं। यहाँ पे इनमें से कोई सा भी पैटर्न अगर फॉलो होता है तो वो हमें स्ट्रिंग मिल जाएगी। सो अब हम इसे अपने क्वेरी पे रन करने की कोशिश करते हैं। सो यहाँ पे सबसे पहले तो हम लिखते हैं एक्सपोनेंट डी और इसे हम डबल क्योट्स में या सिंगल क्योट्स में बंद कर देंगे।
सो, अब अगर हम इसे रन करेंगे तो आप देख सकते हैं हमें यहाँ पे एक रो मिली है जहाँ पे जो नेम है उसमें उसकी वैल्यू जो है वो है दिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो डी है वो फर्स्ट प्लेस पे आ रहा है, यानी फर्स्ट कैरेक्टर है हमारी स्ट्रिंग का, तो इसलिए हमें यहाँ पे ये वाली वैल्यू मिली है। अगर आप बाकी नेम्स को देखें तो वहाँ पे जो डी है वो फर्स्ट कैरेक्टर नहीं है, इसलिए हमें वो वाली स्ट्रिंग्स पास नहीं हुई हैं। अब अगर हम यहाँ पे पास करें ए डॉलर, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें सारी वैल्यूज़ मिल गई हैं, क्योंकि ए जो है वो सभी स्ट्रिंग के एंड में आ रहा है। बट इसी तरह अगर हम कोई और लेटर दे देते हैं, सपोज एस, तो हमें अभी कोई भी वैल्यू पास नहीं होगी, कोई भी रो पास नहीं होगी, क्योंकि एस जो है वो किसी भी स्ट्रिंग के एंड में नहीं आ रहा है। अब हम यहाँ पे यूज़ करते हैं ब्रैकेट्स, और यहाँ पे हम कोई सी भी वैल्यूज़ दे देते हैं। So R T and I. अब इसे रन करेंगे तो आप देख सकते हैं अभी हमें सारी वैल्यूज़ मिल गई हैं, क्योंकि इन दोनों में आर है, इन सब में ही आई है, इसलिए हमें यहाँ पे सारी वैल्यूज़ मिल गई हैं, और यहाँ पे इन दोनों में टी है, तो इसलिए यहाँ पे हमें सारी वैल्यूज़ मिल गई हैं। बट अगर हम इसे आई को हटा दें तो आप देख सकते हैं हमें यहाँ पे बस फोर वैल्यूज़ मिली हैं, जिसमें इन दोनों में आर है और इन दोनों में टी है, तो इसलिए हमें ये दोनों वैल्यूज़ मिली हैं और यहाँ पे ये दोनों वैल्यूज़ मिली हैं। ओके, सो इस तरीके से हमारा स्क्वायर ब्रैकेट्स वर्क करता है। अब यहाँ पे अगर हम एक्सपोनेंट लगाएं और इसे रन करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बस हमें एक ही वैल्यू मिली है, जहाँ पे जो ये एक्सपोनेंट है वो फर्स्ट कैरेक्टर है, और ऐसी कोई भी वैल्यू नहीं है नेम की जहाँ पे जो टी है वो फर्स्ट कैरेक्टर हो, इसलिए हमें ऐसी कोई भी वैल्यू पास नहीं हुई है। इसी तरह हम इसे एंड में लगा के देखते हैं डॉलर को, तो अभी हमें कोई भी वैल्यू नहीं मिली है, बट अगर हम यहाँ पे लिखें ए डी तो आप देख सकते हैं ए जो है वो हमारी एंड में सभी वैल्यूज़ में आ रहा है, तो इसलिए हमें सारी वैल्यूज़ मिल गई हैं, राइट। अब हम देखते हैं ये रेंज वाला, तो यहाँ पे हम एक रेंज देकर देखते हैं, यहाँ पे हम ए टू डी की ही रेंज दे देते हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ए जो है वो सभी में आ रहा है, इसलिए हमें सारी वैल्यूज़ मिल गई हैं। बट अगर हम यहाँ पे दें जी टू एम। तो यहाँ पे यहाँ पे जो आई है वो सभी में आ रहा है, इसलिए हमें यहाँ पे सारी वैल्यूज़ मिली हैं। यहाँ पे हम डी टू एच लेकर देखते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें बस दो ही वैल्यूज़ मिली हैं, जिसमें या तो फिर जी आ रहा है या फिर डी आ रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे डी टू एच में हमारी वैल्यूज़ होंगी D E F G and H. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जी और डी आ रहा है, तो इसलिए यहाँ पे हमें ये वैल्यूज़ मिल गई हैं। अब यहाँ पे हम एक और चीज़ यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे हम बाहर भी कोई लेटर लिख सकते हैं। सो लेट सपोज यहाँ पे हम एक काम करते हैं, यहाँ पे हम सिंपल ले लेते हैं वाई और ए। अब हम यहाँ पे लिख सकते हैं आई, बाहर लिख सकते हैं आई। अब इसे रन करेंगे तो हम देख सकते हैं यहाँ पे हमें तीन वैल्यूज़ मिली हैं, तीन रोज़ मिली हैं हमें। अब आप कहेंगे कि आई तो यहाँ पे सब में आ रहा है, इन सारी वैल्यूज़ में ही आई आ रहा है, तो हमें ये सारी वैल्यूज़ क्यों नहीं मिली? यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे पेयर्स बनाता है ये, तो आई वाई का पेयर बनेगा और आई ए का पेयर बनेगा। तो जहाँ पे आई वाई आ रहा होगा वो वाली भी वैल्यू हमें मिलेगी, और जहाँ पे आई ए आ रहा होगा वहाँ पे भी हमें वो वाली वैल्यूज़ भी हमें मिलेंगी। So I hope this clear to you. आप इसी तरह यहाँ पे पेयर्स बना सकते हैं कितने भी, आप यहाँ पे कितने भी कैरेक्टर्स दे सकते हैं, राइट। तो ये थे हमारे स्क्वायर ब्रैकेट्स, ओके। अब हम यहाँ पे ये पाइप का यूज़ देख लेते हैं। सो, यहाँ पे हम लिखेंगे let's say start of R, मतलब स्टार्ट हो आर से, और यहाँ पे वाई आता हो बीच में, वाई या आर भी आ सकता है, ओके। और यहाँ पे हम एक पाइप देते हैं जिसमें होगा एंडिंग हो ए से। अब इसे हम रन करेंगे तो आप देख सकते हैं हमें यहाँ पे सारी वैल्यूज़ मिल गई हैं, क्योंकि सभी में एंडिंग जो हो रही है वो ए से हो रही है। तो अगर हम इसे हटाएं, अब इसे रन करें तो आप देख सकते हैं हमें बस तीन ही वैल्यूज़ मिली हैं। पहली तो हमें इसलिए मिली है क्योंकि यहाँ पे आर जो है वो फर्स्ट पे आ रहा है, और बा, बाकी हमें इसलिए मिली क्योंकि Y जो है वो हमारी स्ट्रिंग में आ रहा है और आर भी हमारी स्ट्रिंग में आ रहा है। ये वाली वैल्यू हमें इसलिए भी मिल सकती है क्योंकि यहाँ पे आर जो है वो हमारी स्ट्रिंग में आ रहा है, राइट। बट अगर मैं इस आर की जगह डी दूँ तो आप देख सकते हैं तब भी हमें ये वाली वैल्यू मिल रही है। ये वाली वैल्यू हमें इसलिए भी मिल रही है क्योंकि यहाँ पे Y और आर आ रहा है स्ट्रिंग में, इसलिए हमें ये वाली वैल्यू मिल रही है। बट अगर इसकी जगह मैं दूँ डी और ई, अब इसे रन करें तो यहाँ पे हमें एक तो इसलिए मिल रही है ये वाली वैल्यू क्योंकि जो आर है वो हमारा फर्स्ट कैरेक्टर है, और यहाँ पे इसलिए मिल रही है क्योंकि हमारी स्ट्रिंग में डी आ रहा है। So I hope this clear to you. So this was all about regex expression. So I hope you got this video and understood everything. But if you still have any doubts, you can ask me in the comment section. I'll try my best to answer you all. So see you soon in my next video, guys. Thank you so much for being with me till the end of the session. And if you liked my video, please like, share and subscribe to my channel. Thank you so much.